नमस्कार साथियों, आपका एक बार फिर से चैनल में हार्दिक अभिनंदन है, आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम फिर से हाजिर हैं एक नई क्लास के साथ, और जो आज क्लास होने वाली गाइज, आपको पहला स्क्रीन पे देखने से ही लग गया होगा कि Reasoning की क्लास होने वाली है। तो आज का जो रिव्यू था उसके आधार पर हमने एक क्लास Reasoning की हम आज दे रहे हैं। इसके बाद मैथ की आएगी और इंग्लिश की आएगी। थोड़ा मैथ और इंग्लिश का थोड़ा स्टैंडर्ड हम थोड़ा बढ़ा के लेके आएंगे, क्योंकि मैथ और इंग्लिश के, सॉरी मैथ का पेपर है वो थोड़ा टफ आ रहा है, उसका लेवल थोड़ा ठीक आ रहा है, Reasoning का ठीक ठाक आ रहा है, मतलब ज़्यादा वो नहीं है। तो आइए चलते हैं, अब आपको कुछ Reasoning के क्वेश्चनों से रूबरू कराते हैं और अपने आप को चेक कर लीजिए कि आपने कितने आपके क्वेश्चन इनमें सही होने वाले हैं और आप कितने तैयार हो चुके हो। तो गाइज पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब आप क्वेश्चन को पढ़िए। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से में से प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाली संख्या को चुनना है आपको। तो देखिए अब आप इनमें से आने वाली संख्या को चुनेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा ये ये पूछ रहा है। तो देखिए साथियों, आप जो देख ही रहे हैं इस क्वेश्चन की सिचुएशन आपने देख ली होगी। तो देखिए इसमें है, आप जब देखेंगे तीन दूनी छः, तीन दूनी छः और छः में जोड़ दिए उन्होंने चार, तो छः चार हो जाते हैं दस। ऐसे ही देखिए पाँच एकम पाँच और पाँच में जोड़ दिए दो, तो पाँच और दो सात, तो सात। तो इसी प्रकार से इसमें आएगा छः तिया अठारह प्लस दो, तो अठारह प्लस दो कितने हो गए गाइज बीस। तो इसी के साथ आपका आंसर हो जाएगा बीस। तो इसी के साथ गाइज आपका आंसर इसमें बीस, तो आप बीस आंसर टिक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। दिए गए चित्र में, दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं? दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं? तो आप इसमें देखिए, आराम से ऐसे क्वेश्चनों में आपको जल्दबाजी नहीं करनी होती, थोड़ा अपना इस्तेमाल, दिमाग इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद इसका आंसर टिक करेंगे। तो देखिए इसमें कितने होंगे। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ ये चित्र कैसा है। देखिए ये ऐसा त्रिभुज है, ठीक है, उसमें फिर एक ऐसा डंडा खींच रखा है, समझ गए आप। तो आप इसमें जब देखेंगे तो देखिए इसमें एक त्रिभुज ये रहा, दूसरा त्रिभुज ये रहा और तीसरा त्रिभुज जो आप दोस्तों देख रहे हो वो इसमें ये ये वाला तीसरा त्रिभुज है। इस तरीके से इसमें तीन त्रिभुज इसमें हो जाते हैं। तो उसने आगे क्या किया, उसने सिर्फ इसमें एक डंडा और खींचा, इसका मतलब तीन त्रिभुज इसमें है और तीन ही त्रिभुज ऊपर वाले में होंगे। इसका मतलब तीन और तीन छह त्रिभुज इस क्वेश्चन में आपको नजर आएंगे। तो इस तरीके से इसमें छह क्वेश्चन आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इसमें क्या है, यदि प्लस का अर्थ, यदि प्लस का अर्थ गुणा हो और माइनस का अर्थ भाग हो और गुणे का अर्थ माइनस हो और प्लस का भाग का अर्थ प्लस हो, तो बताइए 26 माइनस बावन प्लस चौहत्तर बराबर क्या होगा। तो आप इसको फटाफट करेंगे। देखो 26 माइनस बावन और प्लस चौहत्तर ये तो दे ही रखा है। अब वो ये कह रहा है कि प्लस को हम करेंगे गुणा के, प्लस को गुणा मानेंगे, तो इसके स्थान पर हम क्या कर देंगे गाइस, इसके स्थान पर हम कर देंगे गुणा, ठीक है, इसके स्थान पर हम कर देंगे गुणा, और माइनस को क्या मानना है, माइनस को कर देंगे हम भाग, ठीक है, माइनस को भाग करते हुए मानेंगे। अब क्या होगा, 26 को बावन से भाग देना है, 26 को भाग किससे देना है, बावन से, ठीक है, ये हो गया, आपने भाग दे दिया 26 को बावन से। अगला क्या है, गुणा, तो गुणा करेंगे आप चौहत्तर। अब ये क्यों किया है हमने, आपको बोर्ड मास का नियम पता ही होगा, तो बोर्ड मास के हिसाब से इसको हम सॉल्व करते हैं, तो इस हिसाब से ये किया है। तब आप करेंगे, देखो 26 से कट गया दो बार, और ये दो से ऊपर का कट गया सैंतीस बार, तो इस तरीके से इसका आंसर क्या आ जाएगा, सैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इसमें आप देखेंगे यदि सिक्स, ये एक मार्क दे रखा है एट द रेट, उसको आ, फिर सेवन, फिर एट द रेट थ्री, इसका कोई भी कोई मीनिंग है तो उसके बराबर कहता है कि वो हो जाते हैं सोलह, ठीक है, तो वो बराबर हो जाते हैं सोलह। तो ऐसे ही चार, फिर एट द रेट पाँच, एट द रेट वन बराबर होते हैं दस। तो बताइए nine at the rate seven at the rate six बराबर क्या हो जाएगा। तो आप इसमें देखेंगे इसने कैसे कर रखा, छः और चार, छः और सात तेरह, तेरह और तीन सोलह। तो इसने मतलब एट द रेट का मतलब जोड़ ले रखा है, या इसका मतलब प्लस कर रहा है, चार और पाँच नौ और नौ और एक दस, ऐसे क्या होगा, नौ और सात सोलह और सोलह छः बाईस। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा गाइस, बाईस। तो इस तरीके से क्वेश्चन का आंसर बाईस। नेक्स्ट, अब ये क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे रहा गाइज, इसमें आप क्या करेंगे, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार जमाना है। अब ये जो हमने लिख रखा है ना, ये ऑप्शन लिख रखे हैं, क्योंकि हमने इसमें जो प्रिंट करते हुए छूट गया था, तो इसलिए ऑप्शन लिख रखे हैं। तो आपको ये क्रम जमाने हैं शब्दकोश के हिसाब से। तो आपको सबसे पहले अल्फाबेटिकली जब जमाते हैं तो सबसे पहले ए आएगा, फिर बी आएगा, सी आएगा, डी आएगा, इस हिसाब से आप जमाएंगे। तो आप सबसे पहले ऑप्शन देखेंगे वन, इसमें देखिए क्या है, एम ए एन जी ओ। तो एम सबसे पहले आप पहला वर्ड सर्च करेंगे तो पहला वर्ड सब में सेम है, तो एम सब में सेम है। फिर दूसरा वर्ड सर्च करेंगे, दूसरा वर्ड अब देखेंगे तो फर्स्ट वाले में ए आता है, फर्स्ट वाले में ए है और दूसरे वाले में आई है, तो आई तो पीछे आएगा, तो इसलिए पहले ए वाला आएगा, लेकिन थर्ड वाला उसमें ए है, तो इसका मतलब फर्स्ट पे अब ए और तीन, एक और तीन, इन दोनों में से पहले लिखा जाएगा। तो अब आगे देखेंगे एम ए एम ए दोनों में हो गया, लेकिन अगला आप पहले ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे तो एन आ रहा है, उसमें एन आ रहा है, लेकिन इसमें आ रहा है एस, तो एन पहले आता है, तो एन पहले आता है तो एन पहले लगेगा, तो आप लिख लेंगे एन, एन वाला पहले आ जाएगा, तो इसका मतलब फर्स्ट पे मैंगो लिखा जाएगा और सेकंड पे, सेकंड पे तीसरा लिखा जाएगा, क्योंकि ये दोनों में कंपटीशन था इन दोनों में। अब ये दोनों संख्याएं हट जाएंगी। अब अगला देखेंगे, अगला, अगला देखेंगे कौन सा लिखा जाएगा इन दो के बाद। एम आई लिखा हुआ है, फोर में भी एम आई लिखा हुआ है और फाइव में एम यू लिखा हुआ है, तो एम यू, यू तो बाद में आता है, इसलिए इसको तो आप छेड़ेंगे ही नहीं हम। अब कंपटीशन चल रहा है दो और चार में। अब दो और चार में से सबसे पहले कौन सा लिखा जाएगा, देखिए आप एम आई के बाद माइंड में एम आई एन आ गया और इधर फोर्थ नंबर पे भी एम आई एन आ गया, तो यहाँ तक अब तक समान है। लेकिन आप जैसे ही आ गया आप सेकंड नंबर के में जब देखोगे आप तो इसमें डी आ रहा है, ठीक है, और इसमें आ रहा है टी, तो डी पहले आता है, इसलिए कंपटीशन यहाँ पे खत्म होता हुआ और दो यहाँ पे जीत जाएगा, वो पहले लिखा जाएगा और चौथे नंबर का फिर बाद में लिखा जाएगा। अब पांचों बचता है एम यू, तो सबसे एंड में आ जाएगा। तो आप देखेंगे ऑप्शन के हिसाब से एक तीन चार पाँच जो चौथे नंबर में आपको मिलता है। इस तरीके से ये क्वेश्चन होता है। एक क्वेश्चन आपको जरूर इसमें देखने को मिलेगा मिलेगा दोस्तों। तो अगली अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ पर कोई संख्या एक और आएगी वो ज्ञात करवाना है आपको। अब आप देखेंगे इसमें 43 और 39, इसका मतलब क्या, माइनस चार हो रहा है, ठीक है। उसके बाद 39 में से 34 हो गया, इसका मतलब माइनस पाँच हो गया, ठीक है। फिर क्या हो रहा है, 134 में से फिर 28 बच रहे हैं, इसका मतलब माइनस छः हुआ है, तो एक सौ माइनस छः हुआ है। फिर 128 में से सत्ताईस आ गया, एक सौ अट्ठाईस, फिर अगली संख्या एक सौ इक्कीस, इसका मतलब माइनस सात हुआ है, तो अगला में माइनस आठ होगा, सीधी बात है, तो अगला माइनस आठ हो जाएगा। तो माइनस आठ करोगे आप तो 121 में से जब माइनस आठ आप करोगे तो आंसर आ जाएगा 113। तो इस तरीके से ये आंसर 113 हो जाता है। Next question guys, next question आपकी स्क्रीन पर दिख गया आपको कि एक अनुक्रम दिया गया है, इसमें से एक पद लुप्त है, तो दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प आपको चुनना है, ठीक है। तो आप इसको देखेंगे तो देखिए आप तीन वर्ड चा, जो चारों वर्ड दिए हुए हैं, अब पांचों वर्ड आपको छांटना है। तो आप देखेंगे ए फर्स्ट वाला ए क्यू आर जो दे रखा है, A Q R B P S C O T और डी एन यू। अब आप इसमें देखेंगे तो गाइज मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ ये, हाँ। तो अब देखिए ए दे रखा है, फर्स्ट फर्स्ट देखिए, इधर फर्स्ट देखिए, ए दे रखा है, बी दे रखा है, सी दे रखा है, डी दे रखा है, तो अगले में जो आएगा आंसर आपका ई आएगा, तो वो वर्ड हो जाएगा ई, ठीक है। अब आप इसमें देखेंगे ये क्यू है ना, पी ओ एन, मतलब उल्टा चल रहा है, एन ओ पी क्यू, जैसे देखिए इधर से देखिए उल्टा, इधर से यूं चढ़ रहा है जाके इधर से नीचे उतर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब एन के बाद पहले क्या आता है, एम आता है, तो इसका मतलब यहाँ पे एम आ जाएगा। अब इधर देखिए आर एस टी यू, तो आर एस टी यू, तो अगला वी आ जाएगा। तो इस तरीके से ई एम वी इसका आंसर हो जाएगा और ऑप्शन नंबर थ्री इसका आंसर हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनना है। तो आप इसमें से विषम शब्द चुनेंगे कि विषम शब्द कौन सा है। तो देखिए आप ध्यान से देखिए, फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है गंगा और नदी, इसका मतलब गंगा क्या है, एक नदी है, मतलब नदी का ही भाग क्या है, गंगा। सेकंड ऑप्शन दे रखा है कलम लिखना, मतलब कलम का क्या काम होता है, लिखने का, तो इसमें इसका काम बता रखा है कलम का। और अगले ऑप्शन में देखेंगे शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग और पक्षी, तो पक्षियों में क्या आता है, शुतुरमुर्ग, तो पक्षियों का शुतुरमुर्ग। और मसाले और मिर्च, मिर्च और मसाले, मतलब मसालों में ही क्या आती है, मिर्च। लेकिन कलम है कलम, तो ये तो स्टेशनरी में आनी चाहिए थी ना, लेकिन ये काम बताया इसका, तो इसका मतलब इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा जो आपको इसमें विषम शब्द छांटना है, तो विषम शब्द ये ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, कलम और लिखना, कलम और लिखना, ये ही विषम है, क्योंकि इसमें इनका काम बताया गया है, जबकि उसमें काम नहीं था, उन्हीं के प्रकार बताए गए थे। जैसे नदी में गंगा नदी, और पक्षियों में शुतुरमुर्ग एक पक्षी है, मसालों में मिर्च है, वो मसाला है। तो ये सब एक तरीके से एक समानार्थी टाइप से थे, लेकिन ये कलम और लिखना ये अलग था। तो अगला क्वेश्चन गाइस, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों से विषम छांटना है, इसमें भी विषम छांटना है आपको। तो विषम देखेंगे आप, देखिए कैसे है, चौदह सत्ताईस, दो पाँच, चार नौ और बारह पच्चीस। अनुमान लगा लिया होगा आपने क्या इसमें सीरीज चल रही है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि क्या सीरीज इनमें चल रही है। तो आप देखिए, आप जैसे देखेंगे नीचे से देख लो, चलो बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है, तो दो से गुणा किया, गुणा किया दो से और प्लस कर दिया एक, तो बारह दूना चौबीस और एक पच्चीस, ठीक है। इसमें अगले में चार दूनी आठ और एक नौ, मतलब यही वाली सीरीज इसमें ली है इन्होंने, ठीक है। सेकंड नंबर में देखेंगे तो दो दूनी चार और एक पाँच, तो ये भी सेम है, तो मतलब इनमें सेम फॉलो हो रहा है, तो इसका मतलब चौदह दूना अट्ठाईस होना चाहिए था और यहाँ पे क्या किया है, माइनस कर दिया है, तो इसका मतलब ये विषम क्या है, यही। तो इस तरीके से गाइस विषम हो गया ऑप्शन वन। नेक्स्ट है गाइस, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित दिए गए विकल्पों में से विषम अक्षर चुनना है, इनमें से भी विषम अक्षर आपको चुनना है। तो विषम अक्षर कैसे चुनेंगे आप देखिए, ऑप्शन दे रखा है ए पी और E Q, I S O T, O C U V, E K I L. अब इनमें से देखिए कैसे है। तो आप इनमें जब सबसे पहले देखेंगे तो आप कंफ्यूज होंगे, आप पहले पता नहीं क्या क्या सोचेंगे। तो आपको मैं सबसे पहले बता देता हूँ इसमें। तो आप एक चीज नोटिस करेंगे, देखो यहाँ पी दे रखा है तो इधर क्यू दे रखा है, यहाँ एस दे रखा है तो इधर टी दे रखा है, ठीक है, और यहाँ क्या दे रखा है, सी दे रखा है तो यहाँ बी दे रखा है, मतलब इधर तो बढ़ रहा था एस और टी हो रहा था, लेकिन यहाँ सी का बी हुआ है, मतलब यहाँ माइनस हुआ है, बाकी यहाँ तो प्लस था, इसमें इसमें प्लस था और इसमें भी प्लस हो रहा था, ठीक है। और ई का आगे के का के में एल, तो इसका मतलब के में एल ये भी प्लस हुआ है। तो यहाँ पे ये अब तक प्लस हुआ है, मतलब सेकंड वाले वर्ड से सेकंड वाला वर्ड है वो प्लस हो रहा था, लेकिन सी वाले में ये ऑप्शन थर्ड में क्या हो रहा था, थोड़ा माइनस हुआ है, ठीक है। तो अब आप देखेंगे, चलो इससे तो ये देख लेंगे इतना थोड़ा इसमें डिफरेंस है, लेकिन और भी एक चीज़ देखेंगे आप, ए के बाद ए के बाद ई आया है, तो वो कैसे आया, देखो हमारे स्वर होते हैं ए ई आई ओ यू, ये हमारे होते हैं गाइस स्वर, ठीक है। तो ये थोड़ा हम इरेज कर देते हैं, ये जो बहुत ज़्यादा हो गया है इसको, तो ये इरेज कर देते हैं, हम इसको मिटा देते हैं, आपको थोड़ा समझ आ जाएगा अच्छे से इसके लिए। हाँ, तो देखिए ए ई आई ओ यू ये होते हैं स्वर, ठीक है। तो अब इन्होंने क्या लिखा है, ए इधर लिखा है ना, तो उसका अगला या ई लिखा है, मतलब वो स्वर लिखा है। आई लिखा है इधर तो ओ लिखा है, तो आई से अगला ओ, ये आप देख रहे हैं, और ओ लिखा है तो यू लिखा है, तो आई से अगला ओ से अगला यू, तो ई के बाद आई लिखा है, तो ई के बाद ये आई यहाँ पर आपके आ रहा है। तो इस तरीके से इसने सीरीज लिखी है। लेकिन यहाँ पे देखिए ओ का तो यू लिखा है इसने, ओ के बाद तो यू आता ही है, ओ के बाद तो यू ही आता है, लेकिन अब आप इसमें देख रहे हैं, लेकिन सी के बाद इसको डी लिखना चाहिए था, जैसे और सब में पी के बाद क्यू, एस के बाद टी लिखा है, और ई के बाद के के बाद एल लिखा है, ऐसे इसको ओ के बाद सी के बाद डी लिखना चाहिए था। एक सेकंड गाइस, दोस्तों ये कोई टेक्निकल एरर हो गई थी, इस वजह से हमारा वो बोर्ड बंद हो गया था, इसलिए हम आपको इसमें बताएंगे। तो आपने वो समझा कि ए के बाद ई आया, वो ए ई आई ओ यू ये थे, और उस हिसाब से वो आ रहा था। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे इसमें ये आंसर होने वाला गाइस। अगला क्वेश्चन गाइस, तो आप दोस्तों ये अगला क्वेश्चन ये है, आप इसको ध्यान से पढ़िए क्या कह रहा है। कह रहा है कि वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच संबंध का सही निरूपण करता है। तो वो आरेख चुनना है हमें जो नीचे दिए गए जो वर्ड है उनका सही निरूपण करता है। अब जो हमें दे रखे हैं वो है देखो कंप्यूटर, मॉनिटर और कीबोर्ड। तो आप देखिए अब इस इस तरीके से हमारे पास ऑप्शन दे रखे हैं, तो मैं थोड़े से इसको जूम ज़्यादा हो रखा है, इसको जूम जूम आउट कर लेता हूँ। तो ये मैंने जूम कर लिया, जूम आउट कर लिया। तो गाइज ये कह रहा है कि इनमें से आप इनको बताइए सही तरीके से कौन सा जो है निरूपित इनको करेगा, कंप्यूटर को, मॉनिटर को और कीबोर्ड को, ठीक है। कंप्यूटर आपको अगर दिख नहीं रहा हो स्क्रीन पे तो मैं लिख देता हूँ कंप्यूटर, आप काम चला लें, कंप्यूटर, मॉनिटर, मॉनिटर और कीबोर्ड, ठीक है। अब ये हैं, इनको आपको एडजस्ट कर लें, ये कीबोर्ड है, ठीक है। तो ये आपको कह रहा है कि आप इनमें से बताइए कि कौन सा है वो सही निरूपित करता है। तो आपने अनुमान लगा लिया होगा। देखिए कंप्यूटर है, कंप्यूटर इसका क्या है, तो इसमें देखिए कंप्यूटर है तो कंप्यूटर एक चीज होती है, तो मॉनिटर उसकी यूनिट है, आउटपुट यूनिट होती है, ठीक है। मॉनिटर जैसे आउटपुट यूनिट है, ऐसे कीबोर्ड भी यूनिट है उसका। तो कीबोर्ड और ये मॉनिटर इसके पार्ट हैं, मतलब अलग-अलग चीज हैं। तो कंप्यूटर एक है, तो इसका मतलब आपको गोला नंबर थ्री आप देखेंगे तो ये गोला जो है ये तो दिखाएगा आपको कंप्यूटर को, और एक उसके अंदर जो दूसरा गोला है, तो गाइज ये दोबारा से यहाँ पे मिस्टेक हो गई।
इसके आज इस वीडियो के लिए हमें बहुत खेद है गाइस, जो ये बार बार ये टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही है इसके लिए। तो आइए आप दोबारा से बने रहिए। तो देखिए कंप्यूटर है, कंप्यूटर है, आ, लिख देता हूँ मैं एक बार, आ, एक बार फिर से मैं इसको लिख देता हूँ अगर आपको कोई दिक्कत ना हो तो। कंप्यूटर, ठीक है, मॉनिटर और कीबोर्ड, ठीक है, ये चीज़ें हैं, ठीक है, ये चीज़ें। अभी कैसे निरूपित करेगा देखिए, ऑप्शन नंबर थ्री इसका करेक्ट आंसर है। कैसे, कंप्यूटर है, ये आप देख रहे हैं कंप्यूटर, ये कंप्यूटर का ऑप्शन हो गया, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे इसके अंदर ही ये जो है एक मॉनिटर हो जाएगा और एक हो जाएगा कीबोर्ड का। तो इस तरीके से सही ढंग से जो निरूपित करेगा तो ये वाला गोला इसको निरूपित करेगा सही ढंग से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि निम्नलिखित विकल्पों में से संबंधित शब्द युग्म को देखिए। तो देखिए लोहा है धातु, लोहा क्या है धातु, तो ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन गैस है, तो इसका ऑप्शन आंसर हो जाएगा इसका गैस। तो नेक्स्ट इसमें पूछ रहा है गाइस संबंधित संख्या को चुनिए विकल्पों में से। देखिए तेरह सत्ताईस और इकतीस बराबर क्या आएगा, तो देखिए तेरह दूना छब्बीस और एक सत्ताईस, तो इकतीस दूना बासठ और एक तिरसठ, ठीक है। तो इस तरीके से तिरसठ आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा तिरसठ। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस कि निम्नलिखित प्रश्नों में विकल्पों में से संबंधित अक्षर को चुनना है। तो देखिए कैसे चुनेंगे। तो इन्होंने देखा है ए जी जेड टी और समानुपात लगा के जे जे डी और अनुपात लगा के यहाँ यहाँ क्या आएगा ये चुनना है हमें। अब देखिए इसमें कैसे चुनेंगे, इसमें देखिए ए ए का ये क्या लिख रखा है, ए का लिख रखा है जेड, तो ए जेड का उल्टा होता है एकदम। आपने देखा होगा कि अगर आप इधर से शुरू करते हैं ए बी सी डी और अगर उल्टा करते हैं तो फिर आता है जेड, सबसे पहले जेड स्टार्ट होता है, तो इस तरीके से। और तो इसी तरीके से एक उल्टा जेड होता है, और जी का उल्टा क्या होता है, जी का उल्टा होता है टी, जी का उल्टा टी होता है। तो उल्टे का मतलब पता है क्या है कि आप एक ए बी सी डी को शुरू में आगे से सीधा लिखोगे, जैसे A B A B C D E F G H I J K L M N ऐसे लिखोगे, ए बी सी डी है ना, एक्स वाई जेड ऐसे लिखोगे, ठीक है, बीच में ये होगा। और उल्टे का मतलब हो गया पहले जेड फिर वाई फिर एक्स, ऐसे आते आते सी बी ए, तो ऐसे हो गया, इसका मतलब ये है। तो क्या कह रहा है, यहाँ ए लिखा है उसने, तो उल्टे में से उसने लिखता है वो जेड, ठीक है। तो यहाँ ए लिखता है, जैसे ये ए, ए की जगह लिखता है वो जेड, मतलब उल्टे से लिखता है। तो ऐसे जी, तो जी का उल्टा टी होता है। अब कैसे इसका पता कैसे चलेगा, तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि जब उल्टा आपको ज्ञात करना होता है ना, तो 27 में से आपको वो घटाना है। 27 टोटल अक्षर 26 होते हैं, लेकिन आपको 27 में से जब उल्टा ज्ञात करना होता है तो कि भाई ए का उल्टा क्या है, तो 27 में से ए का नंबर क्या होता है एक, तो एक घटा देंगे आप तो बचेगा 26। तो इसका मतलब जेड 26 नंबर का है, वो उसका उल्टा होगा। अब जैसे जी का उल्टा क्या है, जी का उल्टा मैं कह रहा हूँ टी है, कैसे, जी नंबर 7 पे आता है और टी 20 पे आता है। तो मैंने क्या कहा, 27 में से आप जिसका उल्टा चाहिए उसको नंबर घटा दो, 27 में से आप जी का उल्टा चाहिए आपको, जी का क्या नंबर होता है 7, तो आप 7 जब घटाएंगे तो कितना बचेगा 20, तो 20 का नंबर, तो 20 नंबर पर कौन सा आता है टी, तो इसलिए जी का उल्टा क्या आ गया टी। तो इसी प्रकार वो क्वेश्चन में आगे कह रहा है आगे ये कह रहा है कि ऐसे ही जे, तो जे का उल्टा निकालना है। अब जे आता है दस नंबर पे, तो देखिए सत्ताईस में से दस जाएंगे तो कितने बचेंगे, सत्रह। तो सत्रह नंबर पर क्या आता है, क्यू, तो सत्रह नंबर पर आता है क्यू, ठीक है। अब ये, अब डी का निकालेंगे हम, तो डी का क्या आएगा, अब सत्ताईस में से हम क्या करेंगे, सत्ताईस में से हम, एक सेकंड सॉरी, हाँ तो हाँ सत्ताईस में से हम क्या करेंगे, डी का नंबर क्या होता है चार, तो चार घटा देंगे, चार घटाएंगे तेईस, तेईस नंबर पर क्या आता है डब्लू, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखनी है कि कौन सा अक्षर कौन से अक्षर पर आता है, कितने नंबर पर आता है, तो क्यू डब्लू, तो इसमें आंसर हो जाएगा क्यू डब्लू। नेक्स्ट, इस प्रश्न में आपको क्या पूछा है, इस प्रश्न में पूछा है कि निम्नलिखित विकल्पों में से वो शब्द चुनिए जो अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। तो ये है, अब इनमें इसको, इसका प्रयोग करके कौन से अक्षर नहीं बना जा सकते, ये ये कह रहा है आप आपको। तो देखिए सबसे पहले देखेंगे आप वर्थ, तो डब्लू, तो डब्लू है क्या इसमें, डब्लू है, ओ है क्या इसमें, ओ भी है, आर है क्या इसमें, आर भी है, टी है क्या इसमें, टी भी है, और एच है क्या, एच भी है। तो इसका मतलब ये तो बनाया जा सकता है। अब देखिए नेक्स्ट देखिए T O R N, T है क्या इसमें, टी भी है, ठीक है, टी इसमें आपको मिल रहा है, ओ मिल रहा है क्या, ओ भी मिल रहा है, आर मिल रहा है क्या, आर भी है, एन मिल रहा है क्या, एन भी है, तो इसका मतलब ये भी बन जाएगा। एच देखिए, एच है क्या इसमें, एच भी है जी, ए है क्या, ए नहीं है जी इसमें, तो यहीं पकड़ में आ गया, इसका मतलब हेट एच ए टी ये नहीं बनेगा क्योंकि ए है ही नहीं उसमें, बनाओगे कैसे आप इसको, इस तरीके से। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन गाइज आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि रमन है वो ऊपर से उन्नीसवें स्थान पर है और नीचे से गिनते हैं तो पच्चीसवें स्थान पर है। तो बताओ पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, ऊपर से कह लो या आगे से कह लो पीछे से कह लो, एक ही बात है, ठीक है। अब सपोज करो कि ये लाइन लग रही है, ठीक है, ये ऊपर से है, मतलब यहाँ से स्टार्ट है, तो ये ऊपर से है और ये पीछे से है, ठीक है, या नीचे से है, ठीक है। अब गिनते हैं, अब कह रहा है कि रमन ऊपर से उन्नीसवें पे, सब जो यहाँ रमन बैठा हुआ है, तो ये ऊपर से गिनते आए हम एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ऐसे करके, और ये उन्नीसवां नंबर आता है, ठीक है। तो रमन यहाँ पे बैठा है तो ऊपर से तो ये उन्नीसवें पे। अगर अब हम इधर से गिनते हैं पीछे से, तो पीछे से गिनते हैं तो रमन कितने स्थान पर आता है, तो कह रहे हैं रमन नीचे से पच्चीसवें पे, तो मतलब रमन तो यहीं बैठा है पच्चीसवें पे। अब आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए इसमें, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। वो क्या लगाना है आपको कि ये आपको ये लगाना है कि एक चीज देखिए, जब अगर ये यहाँ बैठा हुआ है तो यहाँ से आगे से गिन रहा है तो उन्नीसवें पे आ रहा है और पीछे से गिन रहा है तो चौबीसवें पे आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि उन्नीसवें पे वो बैठा हुआ है और इसके पीछे कितने और हैं, चौबीस हैं, क्योंकि जब चौबीस होंगे जब भी तो इसका स्थान पीछे से पच्चीस आएगा। तो या तो आप उन्नीस प्लस चौबीस कर लो, कितने होते हैं, तीन और चार तैंतालीस, इसका मतलब उसमें तैंतालीस हैं, ठीक है। या तो आप ऐसे कर लो, या फिर आप कैसे करोगे, या आप पीछे से गिन लो, फिर आप कहीं से तो गिनोगे ना। तो आप जैसे मान लीजिए कह रहे हैं कि पीछे से पच्चीस हुआ है तो यहाँ तक ये यहाँ बैठा हुआ है, तो पीछे से पच्चीस हुआ तो यहाँ तक पच्चीस हो गए, और ये भी कहा है कि आगे से उन्नीस हुआ है तो ये उन्नीस हुआ है तो इसका मतलब इधर अठारह भी हैं लड़के जो भी हैं, इधर अठारह हैं, तो पच्चीस और अठारह कितने हो गए, तो पच्चीस और अठारह जोड़ेगा तो तैंतालीस हो जाएंगे। तो इस तरीके से इसमें गाइज आंसर आएगा तैंतालीस। अगला क्वेश्चन गाइज आपको धुंधला दिख रहा होगा, लेकिन मैं बोल के बता रहा हूँ आपको, क्योंकि वो हमारी डिस्प्ले खराब हो गई थी, वो बोर्ड खराब हो गया, टेक्निकल एरर आ गया, इसलिए आपको ये थोड़ा धुंधला दिखेगा। तो देखिए, कमल को याद है कि उसका जन्मदिन चौबीस अप्रैल से पहले है, ठीक है, और उसकी माता को याद है कि उसका जन्मदिन बाईस अप्रैल के बाद है।
तो बताओ कमल का जन्मदिन अप्रैल की कौन सी तारीख को आता है? भाई माता को तो याद है बाईस अप्रैल के बाद है, ठीक है, बाईस अप्रैल के बाद आना है, बाद में ही आएगा। और खुद कमल को याद है कि उसका चौबीस अप्रैल से पहले आएगा और चौबीस से पहले आएगा, तो भैया चौबीस से पहले और बाईस से बाद बीच में क्या आती है? तेईस, तो इसका मतलब उसका जन्मदिन कब है? तेईस को, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेईस। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन भी गाइस आपको थोड़ा हो सकता है धुंधला दिख रहा हो, लेकिन मैं बता देता हूँ कथन निष्कर्ष का है और वो कथन निष्कर्ष के आधार पर पूछ रहा है कि ऑप्शन में क्या करेक्ट आंसर होगा। तो आप सबसे पहले देखिए क्या कह रहा है, कथन देख लीजिए, मैं जूम कर देता हूँ कथन को, ठीक है। तो आप कथन देख लीजिए एक बार। कथन में वो कह रहा है कि सभी मेज कुर्सियां हैं, सभी मेज, सॉरी सभी नहीं, कुछ मेज कुर्सियां हैं, तो ये मेज हैं मान लीजिए, और कुछ मेज हैं, ये क्या हैं, कुर्सियां हैं, ठीक है। तो इसमें से कुछ ले लो और ये कुर्सियां कर दो, तो ये तो हो गई कुर्सियां, ठीक है, और ये हो गया मेज, ठीक है। अगला सेकंड सेकंड कथन कहता है कि सभी कुर्सियां कप हैं, सभी कुर्सियां, अब सभी कुर्सियां कप हैं तो कैसे होंगी देखो, अब हम कलर चेंज कर लेते हैं। सभी कुर्सियां कप हैं, तो सभी कुर्सियां हैं ना, कप तो हैं वो, ठीक है। तो मान लीजिए ये गोला यहाँ होके होता है, तो सभी कुर्सियां इसमें कप हो गई, तो कप भी दिख रही हैं सभी कुर्सियां, और ये वाला निशान हो जाता है कप का, ठीक है गाइस, ये वाला हो गया कप का। अब क्या कह रहा है निष्कर्ष, क्या कह रहा है निष्कर्ष, कह रहा है कि सभी मेज कप हैं, तो सभी मेज कप हैं क्या, क्योंकि कप तो यहाँ तक ही है ना, और मेज तो यहाँ से यहाँ तक है, तो इसका मतलब सभी मेज तो कप नहीं है, तो इसका मतलब पहला कथन तो गलत है। दूसरा कह रहा है कुछ मेज कप हैं, कुछ मेज कप हैं, क्योंकि कप यहाँ तक है और मेज यहाँ तक है, तो इसका मतलब कुछ तो हैं, तो इसका मतलब दूसरा ऑप्शन सही होता है। तो इसमें कथन दूसरा सही आता है, तो इसका ऑप्शन आपको यहाँ आगे दिख रहे होंगे बड़े बड़े अक्षरों में, तो इसका कथन ये आपका सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, मतलब केवल निष्कर्ष दो ही सही है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिख रहा है गाइस, किसी विशिष्ट कोड भाषा में P A L M palm को क्यू सी ओ क्यू लिखा जाता है, मतलब पी ए एल एम को लिखा जाता है क्यू सी ओ क्यू, ठीक है, ये लिखा जाता है। तो वो कह रहा है, तो वो कह रहा है क्वेश्चन कि फिर इसी तरीके से एस टी ई एम को क्या लिखा जाएगा, ठीक है, ये लिखा जाएगा। अब देखिए पी को क्यों लिखा जा रहा है, तो इसका मतलब एक जोड़ दिया यहाँ पे, प्लस एक किया है। ए को सी लिखा है, इसका मतलब आगे दो जोड़ दिए हैं, क्योंकि ए ए है वो एक नंबर पे, सी तीन नंबर पे आता है। अगला क्या है, एल, ये एल है गाइस, ठीक है, एल, एल होता है बारह नंबर पर, ओ होता है पंद्रह पे, तो इसका मतलब इसमें तीन जोड़ दिया है। एम होता है तेरह नंबर पे और क्यू होता है सत्रह नंबर पर, इसका मतलब इसमें चार जोड़ दिया है। तो एक दो तीन चार ऐसे जोड़ते जा रहे हैं। तो अब देखिए, अब आपको इसमें क्या लिखेगा, तो एस में क्या जोड़ेगा एक, तो एस के बाद क्या आएगा, एस के बाद आ जाएगा टी, एक जोड़ने से। फिर टी में क्या जोड़ेगा, टी में दो जोड़ेगा दो, तो टी के बाद बीस और दो बाईस, बाईस पे क्या आ जाता है वी, टी और यू और वी, तो वी आ जाएगा, बाईस हो गया। ई में कितना जोड़ेगा अब तीन, ई आता है पांच नंबर पे, तीन आता है और पांच और तीन आठ, आठ पे आता है एच, तो आ गया टी वी एच। और अगला एम, एम में कितना जोड़ेगा वो चार, तो एम में जब चार जोड़ेगा तो उसकी जगह आ जाएगा क्यू, क्योंकि तेरह एम आता है तेरह पे और चार सत्रह, सत्रह पे आता है क्यू, तो टी वी एच क्यू, तो T V H Q, T V H Q आपका option one, T V H Q option number one आपका करेक्ट हो जाता है गाइस। इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अगले क्वेश्चन आप पढ़ेंगे, धुंधला थोड़ा सा है लेकिन आप एडजस्ट कर लीजिए, मेरी मजबूरी को समझिए, आज मेरा थोड़ा बोर्ड खराब हो गया था इस वजह से। देखिए अगला क्वेश्चन है कि किसी कोड भाषा में सन को लिखा जाता है 108 और मून को लिखा जाता है 114, तो स्टार को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए सन को 108 कैसे लिख रहा है, देखो सन, अब सन 108 लिख रहा है मतलब कुछ तो गणित के इनके आपस में जो लेटर का नंबर है उससे कुछ किया है। तो देखो सन आता है 19 नंबर पे और यू आता है 21 नंबर पे और एन आता है 14 नंबर पे। अब आप इनको जोड़ के देखो कितने हो गए, ये हो गए 10 और 4 14, 4 और 4 5 54, चौवन होते हैं, लेकिन ये कितना लिख रहा है 108, इसका मतलब दुगना कर रहा है, चौवन दूनी 108, इसका मतलब चौवन दूनी 108 कर रहा है, दुगना कर रहा है। चलो यहाँ तो दुगना हो गया, अगला देख लेते हैं। देखो मून में क्या सीन है, मून में देखिए एम आता है 13 नंबर पे, ओ आता है 15 नंबर पे, और डबल ओ है ना तो वो भी 15 नंबर पे, और एन आता है 14 नंबर पे। आप देखिए पंद्रह पंद्रह तीस, चालीस पचास और सात सत्तावन, तो ये हो गया सत्तावन, इसका योग हो गया सत्तावन। और सत्तावन को इसने क्या लिखा है 114 है, मतलब इसको डबल ही किया है इसने, तो अब हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब स्टार का हमें देख लेना है कि स्टार पर वो कितने बन रहा है। तो स्टार में देखिए एस आता है 19 पे, टी आता है 20 पे, ए आता है 1 नंबर पे और आर आता है 18 पे, ठीक है। तो अब आप जोड़ करेंगे आठ एक नौ, नौ नौ अठारह, अठारह का आठ का आंसर लगी एक, और तीन चार और एक पाँच, तो अट्ठावन, अट्ठावन को दोगुना कितना होता है, अट्ठावन दूनी एक सौ सोलह, तो गाइज एक सौ सोलह इसका आंसर होता है, ठीक है गाइज। अगला, तो अगला नहीं गाइज, इसी के साथ ये क्वेश्चन पूरे होते हैं, क्योंकि अगला क्वेश्चन जो है वो सेम ही क्वेश्चन है जो नीचे ये आपको दिखा रखा है नीचे, तो ये सेम ही क्वेश्चन है, तो इसलिए इसी तरीके से आपकी Reasoning के सवाल वहाँ पर आने वाले हैं और बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट आने वाले वो नहीं है, तो आप निश्चिंत रहिए। और आपने अपने आप को चेक कर लिया होगा कितने आ रहे हैं, तो comment करके बताएं आपने कितने क्वेश्चन इनमें से सही किए हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी गाइस, तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और आपको हमारे चैनल पर जितनी भी वीडियो आ रही है वो कितनी अच्छी लग रही है उसको comment करके आप बताएं, कितनी हेल्पफुल आपके लिए होने वाली है ये भी हमें बताएं, क्योंकि हम अच्छे से अच्छा कंटेंट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं। तो फाइनली गाइस एक बार फिर से तहे दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप इस वीडियो में बने रहे। तो thank you so much guys for watching this video, thank you.